अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ गाजर के हलवे की रेसिपी शेयर करूंगी विदाउट एनी घी। कोई भी घी जो है हम नहीं इसमें इस्तेमाल करेंगे। बहुत ही हेल्दी और ये मज़ेदार किस्म का gajar ka halwa तैयार होगा। फ्रेश, बच्चे भी खाएं, बड़े भी, बूढ़े भी, जो डाइट कर रहे हैं वो भी खा सकते हैं इसको, क्योंकि इसमें बिल्कुल भी घी शामिल नहीं हुआ हुआ। और चलें जी, रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये टू के जी गाजर के हलवे की रेसिपी है। मैंने टू के जी जो कैरेट्स थी उनको ले लिया और पील ऑफ कर लिया। इसके बाद जो है अच्छी तरह से वॉश करके इनको चॉपर में ग्रेट कर लिया है। आप कद्दूकश की मदद से भी इनको ग्रेट कर सकते हैं। मेरे पास चॉपर है तो इसलिए मैं इनको चॉप कर रही हूँ। मेरे हस्बैंड मेरी हेल्प कर रहे हैं, मैं काटी जा रही थी और वो चॉप कर रहे थे। सर्दियों की सौगात है gajar ka halwa. सर्दियों में अगर gajar ka halwa नहीं खाया तो फिर क्या किया। बहुत ही फ्रेश आजकल गाजरें मार्केट में अवेलेबल हैं और बहुत ही सस्ती। ज़रूर बनाइएगा, ट्राई करिएगा मेरी रेसिपी और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि ये gajar ka halwa कैसे तैयार हुआ। कलर देखें कितना रेड कलर है। और ये गाजरें रेडी हो गई थी, कद्दूकश कर ली थी, चॉप मैंने चॉपर में की हैं। अब इनको एक बड़े से देगचे में डाल लेना है और आपने तेज़ आंच कर देनी है। थोड़ा सा आपने इसके अंदर दूध भी शामिल करना है। ये दूध शामिल किया है थोड़ा सा, तकरीबन वन फोर्थ देगची जो है मेरी कवर हो गई। फिर इसको दस से पंद्रह मिनट तक ढांप देना है ताकि जो गाजरें हैं वो गल जाएं। ये देखें गाजरों का कलर जो है वो चेंज हो गया है। अब इसको आपने हिला लेना है, मिक्सअप कर लेना है सारा। ये तकरीबन जो है एंड तक, जब तक इसका पानी खुश्क नहीं हो जाता, तेज़ आंच ही रहेगी। ये देखें मैं मिक्सअप कर रही हूँ सारा ताकि नीचे जो है वो दूध ना लग जाए। अब इसने इसको आपने चम्मच की मदद से ही इसको मैश कर लेना है।
ये देखें, अब इस पॉइंट पे जब थोड़ा सा पानी, हाफ तकरीबन पानी खुश्क हो गया था, इसमें मैंने शुगर ऐड की है। चीनी जो है वन फोर्थ कप मैंने तकरीबन अभी डाली है। आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप कम डाल रहे हैं तो अच्छी बात है। ये देखें, अब इसमें तीन चम्मच जो हैं मैंने मलाई के शामिल किए हैं। जो दूध के ऊपर मलाई आती है वो शामिल कर रही हूँ। इसके अलावा इसमें कोई घी, कोई ऑयल शामिल नहीं किया मैंने। ये सिर्फ तीन चम्मच मलाई के बड़े वाले मैंने ऐड किए हैं। बहुत ही हेल्दी न्यूट्रिशियस gajar ka halwa तैयार होगा। आप एंड तक मेरी रेसिपी देखिएगा, एंड तक वीडियो देखिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अब इसको मिक्सअप कर लें। अगर आप चीनी कम ऐड करेंगे ना तो आप ज़्यादा हलवा खा सकते हैं। और शुगर जो है वो कम ही यूज़ करनी चाहिए, कम खानी चाहिए। शुगर के भी काफ़ी नुकसानात हैं चीनी खाने के। इस पॉइंट पे मैं चार अदद इलायची शामिल की है खुशबू के लिए। इलायची की खुशबू बहुत अच्छी आएगी इसमें। आप पीस कर भी इलायची पाउडर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखें, अब पानी खुश्क हो रहा है। आपने मीडियम आंच रखनी है ताकि जो है वो नीचे लगे ना, क्योंकि हमने इसमें कोई घी वगैरह शामिल नहीं किया, सिर्फ तीन चम्मच जो हैं वो मलाई के शामिल किए हैं। आपने इसको मिक्सअप साथ साथ करते जाना है, हिलाते जाना है चम्मच, ताकि नीचे लगे ना। कलर देखें आप हलवे का, बहुत ही अच्छा शानदार, और मुझे तो बहुत अच्छी खुशबू आ रही थी। मेरा दिल कर रहा था मैं अभी खाने शुरू कर दूँ। सारा काम जो है वो इसका भुनाई का ही है गाजर के हलवे का। और कंप्लीट पानी इसका खुश्क करने में बीस से पच्चीस मिनट लग जाते हैं, क्योंकि गाजरों में काफ़ी पानी होता है। ये देखें आप चम्मच की मदद से, ये देखें मैं दिखा रही हूँ आपको, ये देखें अभी काफ़ी पानी है अंदर। बीस पच्चीस मिनट लग जाएंगे ये सारा, क्योंकि दूध में भी, दूध भी पानी है तो दूध का पानी भी खुश्क होगा और गाजरों का अपना भी पानी है, तो बीस से पच्चीस मिनट लग जाएंगे तेज़ आंच पर इसको खुश्क करते करते।
बहुत ही यूनिक रेसिपी है विदाउट एनी घी। लोग इतना घी का इस्तेमाल करते हैं, इसके अंदर खोए डालते हैं और पता नहीं क्या क्या, कुछ भी नहीं इसमें डाला मैंने। ये देखें, अब बादाम पीसे हुए थे मैंने, पंद्रह बीस बादाम पीस लिए हैं, आधा में आधे मैंने अभी शामिल कर दिए और आधे में ऊपर गार्निशिंग के लिए रख लिए हैं। पानी तकरीबन खुश्क हो चुका था। ये थोड़ी सी बर्फ़ी ऐड की है। ये देखें, बहुत ही शानदार लुक आ रही है और खुशबू भी बहुत मज़े की आ रही है। सर्दियों में बनाएं, आजकल सर्दियां हैं, बच्चों को खिलाएं, ख़ुद भी खाएं। घर में ज़्यादा चीज़ तैयार होगी कम पैसों में और साथ साफ सुथरा gajar ka halwa घर का तैयार होगा। कैमरे पे काफ़ी धुआं पड़ रहा है इसलिए <laughs> नज़र नहीं आ रहा। ये देखें, पानी तकरीबन ऑलमोस्ट खुश्क हो चुका है पानी। भुनाई का सारा काम है इसका और इसी में बाजू थक जाती है। ये देखें, आप मीठा चेक कर लें इस पॉइंट पे, जब पानी खुश्क हो जाए। अगर आपको कम लगे तो आप और भी ऐड कर सकते हैं। मुझे कम मीठा ज़रा पसंद है तो इसलिए मैं कम ही, मेरी कोशिश होती है मैं कम ही मीठा डालूं किसी भी डिश में, स्वीट डिश में, क्योंकि जब कम मीठा डाला होता है तो वो चीज़ ज़्यादा खाई जाती है। बहुत स्वीट डिश बहुत ज़्यादा मीठा नहीं खाया जाता। अब इसको डिश आउट कर लेंगे। एक प्यारा सा बाउल ले लें और उसमें इसको डालें। ये देखें, अगर आपको मेरी वीडियो और रेसिपी पसंद आई है gajar ke halwa की तो काइंडली मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और एंड तक मेरी वीडियो देखें। ये देखें, प्यारा सा बाउल है, इसमें डिश आउट कर लिया है। वाह जी वाह, सर्दियों की सौगात gajar ka halwa. ये टू के जी गाजर गाजरें ली थी मैंने और ये टू के जी गाजर के हलवे की रेसिपी है, टू के जी के हिसाब से।
अब इसके ऊपर जो बादाम बचे हुए थे वो गार्निशिंग के लिए डाले हैं और थोड़ी सी जो मेरे पास बर्फ़ी भी रखी हुई थी, मैंने टू क्यूब्स जो थे वो रख लिए थे बर्फ़ी के। ये अब मैं इसके ऊपर गार्निशिंग के लिए डाले हैं। काइंडली रेसिपी को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much. ये देखें।